हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Melbourne stars versus Perth Scorchers के बीच जो मैच होने वाला है big bash का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस grand league की चार टीम्स प्लस आपको यहाँ पे weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है प्लस बाय की पिक्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। और एक चीज़ जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो जो यह वेन्यू रहने वाला है वो है पे जंक्शन ओवल मेलबर्न का ग्राउंड रहने वाला है। बाकी वेदर क्लियर है, रेन का चांस नहीं है, इन्वेस्टमेंट अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। बाकी टीम यहाँ पे दोनों टीम के इक्वल चांस है, बट कहीं ना कहीं मैं यहाँ पे थोड़ा स्कॉचर्स की टीम को थोड़ा फेवरेट मान के चल रहा हूँ। फॉर्मेट है टी ट्वेंटी का, और रीज़न क्या है इसके पीछे स्कॉचर्स की टीम को फेवरेट मानने का, क्योंकि स्कॉचर्स की बैटिंग थोड़ी सी फिर भी सही है अगर कंपेयर करोगे यहाँ पे मेलबर्न स्टार से। बाकी अगर बात की जाए बॉलिंग में दोनों ही टीम अच्छी है। बाकी एक्सपेक्टेड स्कोर 160 के अराउंड देखने को मिल सकता है, सॉरी एक सौ पैंसठ साठ के अराउंड एवरेज स्कोर ये नीचे लिखा हुआ मैंने। बाकी पिच रिपोर्ट के बारे में एक ही चीज़ बोलूंगा, बैटिंग के लिए अच्छे पिच है और कहीं ना कहीं यहाँ पे फास्ट बॉलर को अच्छा सपोर्ट मिल रहा है और शॉर्ट बाउंड्री से ध्यान रख के चलना। बाकी टॉस के बारे में बात की तो batting first chase not easy, मतलब जो टीम पहले टॉस जीतेगी बैटिंग पहला करना चाहेगी और चेस करना इतना ईजी नहीं है, मतलब बाद में बैटिंग करना उतना ईजी नहीं है, तो इसलिए बैटिंग कर टॉस जीत की टीम पहले बैटिंग करने को आएगी। बाकी एवरेज स्कोर एक सौ पैंसठ के राउंड आपको देखने को मिल सकता है। बाकी बाई की पिक जो रहने वाली वो ये है आपको, जिसको बाई कर सकते हो, यहाँ पे बोल्ट है, जैम्पा है, रिचर्डसन है, टाई और ब्यू वेबस्टर है। पांच बाई की पिक रहने वाली है, सेल की कोई पिक नहीं है। पॉसिबल playing 11 जो रहेगी उससे पहले आते हैं यहाँ पे अभी तक दो मैचेस इनकी टीम खेल चुकी है, जिसमें से एक मैच में उन्होंने मारे 155, दूसरे में 164, एक मैच जीते हैं, एक मैच हारे मेलबर्न पर्थ स्कॉचर्स की टीम। एडम लाइट जो कि इंग्लैंड के डोमेस्टिक का सुपरस्टार बैट्समैन है, अभी रिसेंट में आपने इसको अबू धाबी टी टेन में भी खेलते हुए देखा होगा, टी ट्वेंटी ब्लास्ट में खेलते हुए देखा होगा, तो वर्ल्ड वाइड सारी टी ट्वेंटी लीग्स खेलता है, बहुत experience player, left hand batsman है, टी ट्वेंटी में डेढ़ सौ से ऊपर इसका इंडिविजुअल रिकॉर्ड भी है। बट अभी जो टूर्नामेंट रहा है उसका अकॉर्डिंग फॉर्म फॉर्म में नजर नहीं आया, एक में चार पे आउट हो गया, एक में दस पे आउट हो गया। बट ऐसा प्लेयर है अगर स्टार्टिंग के ओवर निकाल जाएगा तो फिर एक बड़ी इनिंग खेल सकता है और जरूरत पड़ने पर part time off spin bowling भी कर लेता है।
इन फॉर्म इन हंड्रेड मतलब हंड्रेड वाले टूर्नामेंट और अबू धाबी टी टेन में अच्छी फॉर्म में था, बट जैसे यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में आया वैसे थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म नजर आया लास्ट दो मैच से, बट इंपॉर्टेंट रहेगा। एल का मतलब right hand bats, left hand batsman, R का मतलब राइट हैंड बैट्समैन होगा। बाकी फैफ डु प्लेसी के बारे में एक ही चीज बोलूंगा, इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं, बड़ा नाम है, बड़ा प्लेयर है। पहले में चौदह मारे, दूसरे में बत्तीस मारे, वाइस कैप्टनसी कर सकते हो क्योंकि ऐसा प्लेयर है जिस दिन फैफ डु प्लेसी का दिन होगा तो सेंचुरी भी लगा सकता है, ध्यान रख के चलना। और दोनों का ओपनिंग कॉम्बिनेशन अभी रिसेंट में आपको याद होगा द हंड्रेड वाले टूर्नामेंट, दोनों यहाँ पे नॉर्थर्न सुपर चार्जर्स के लिए ओपनिंग किया करते थे, दोनों को पहले से थोड़ा एक्सपीरियंस भी है साथ में खेलने का। निक हॉब्सन के बारे में अगर बात किया तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, न्यू प्लेयर है, यंग प्लेयर है, दो मैच में पचास रन बनाए थे इससे पहले, बट अभी लास्ट सीजन बाकी इस टूर्नामेंट अभी तक तीन और आठ फ्लॉप रहा है, तो इसलिए grand league में ट्राई करना तो कर सकते हो कि टॉप ऑर्डर बैटिंग कर, बट नाटो पास का रिकॉर्ड कुछ अच्छा है, इस टूर्नामेंट में फ्लॉप रहा है। जॉश इंग्लिस बोलूंगा कि इंपॉर्टेंट बन जाएगा आपके लिए, टी ट्वेंटी ब्लास्ट में इसका अच्छा रिकॉर्ड है, सॉरी यहाँ पे big bash में अच्छा रिकॉर्ड है। और लास्ट सीजन इसने आठ मैच में सैंतीस रन बनाए थे। लास्ट सीजन उतना अच्छा नहीं रहा, बट फिर भी इसको ऑस्ट्रेलिया की टीम में मौका मिलता है खेलने का। और पहले मैच में तेरह मारे, दूसरे में बासठ मारे, प्लस विकेट कीपर तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट देगा, इसलिए लेके जा सकते हो विकेट कीपिंग सेक्शन में। एस्टन टर्नर के बारे में एक ही चीज बोलूंगा, कैप्टन टीम का ऑफ स्पिन बॉलर है, सोलह मैच में टीम के लिए तीन सौ सत्तावन रन बनाए और दो विकेट लिए लास्ट सीजन में। लास्ट सीजन टर्नर का बहुत बढ़िया गया बैटिंग के साथ, जरूरत पड़ने पर part time off spin bowling भी करता है, राइट हैंड बैट्समैन है और सात ओवर बॉलिंग की थी लास्ट सीजन, ध्यान रख के चलना। और पहले मैच में दो रन मारे जहां ओवर नहीं डाला, दूसरे मैच में बीस रन मारे जहां एक ओवर डाला, विकेट नहीं मिला। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसकी मुझे एक इनिंग हमेशा याद आती है जो मोहाली में खेली थी India against, match winning inning याद होगा। बाकी यहाँ पे है एरन हार्डी के बारे में, जो कि मैं बोलूँगा कि इनके पास already top class bowler available है, तो हार्डी को मुझे नहीं लगता पूरे चार ओवर मिलेंगे, एक या दो ओवर करेगा। पहले जैसे कि पहले मैच में एक भी ओवर नहीं डाला था, दूसरे मैच में दो ओवर डाले तो दो विकेट मिला था क्योंकि पीटर हैजग्लू का पहला ओवर बेकार गया था। तो इसलिए बोलूँगा कि यहाँ पे अगर हैगलू का अच्छा दिन जाता फिर शायद हार्डी को एक भी शायद ओवर ना मिले, ऐसा भी हो सकता है। पर लास्ट मैच में दो ओवर में दो विकेट ले गए, बारह मारे, पहले मैच में पचपन मारे, तो अच्छी फॉर्म में है। नौ मैच में एक सौ पंद्रह रन कर चुका है लास्ट सीजन, तीन विकेट लिए, छह ओवर बॉलिंग की थी, लास्ट सीजन की परफॉर्मेंस है। इस सीजन और अच्छी फॉर्म में है। बाकी अगर बात करें तो एस्टन एगर के बारे में, लेफ्ट हैंड बैट्समैन ने पहले मैच में चौबीस रन मारे, चार ओवर में एक विकेट, दूसरे मैच में जीरो पे आउट हो गया, चार ओवर में कोई विकेट नहीं मिला। Left arm orthodox spin bowler काफी लंबे टाइम से खेल रहा है और काफी एक्सपीरियंस यहाँ पे एस्टन एगर के पास है और इंटरनेशनल टीम में भी खेलता है। लास्ट सीजन पंद्रह मैच में तैंतीस रन बनाए थे, अट्ठारह विकेट लिए थे, अट्ठावन ओवर बॉलिंग करके। तो अच्छा है प्लेयर है, टीम में जरूर पिक कर सकते हो। अगर स्मॉल लीग में नहीं ट्राई करते हो मिनी grand league और grand league में जरूर करना। बाकी यहाँ पे अगर बात की तो जाई रिचर्डसन के बारे में, फास्ट बॉलर बहुत अच्छी फॉर्म में है। इस लास्ट सीजन तो ज़्यादा मैचेस नहीं खेला, सिर्फ दो मैच खेला था लास्ट सीजन, जहाँ दो <clears throat> दो मैच में चार विकेट निकाले थे <clears throat> आठ ओवर बॉलिंग करके। बट उससे पहले दो हज़ार बीस वाला सीजन बहुत अच्छा रहा था, उसमें इसने सबसे ज़्यादा विकेट लिए थे, तीस से ऊपर आसपास, तीस के आसपास विकेट लिए थे सबसे ज़्यादा big bash में। और इसी चक्कर में उसको आईपीएल में मौका ही मिला था, आपको याद होगा पंजाब के लिए खेला था। तो अच्छा बॉलर है और ये टूर्नामेंट फिर से इसका अच्छा जा रहा है, दो मैच में सात विकेट ले चुका है, चार यहाँ तीन यहाँ, बैटिंग भी कर लेता है, कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की बहुत बेस्ट पिक है। एंड्रयू टाई के बारे में अगर बात करें टीम के लिए फास्ट बॉलिंग करते हुए नजर आएगा और ये टी ट्वेंटी जैसे फॉर्मेट का एकदम स्पेशलिस्ट और आईपीएल में इसने बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस करी है, पांच पांच विकेट निकाल चुका है आईपीएल में। इसने अपना एक्शन जरूर चेंज किया बट परफॉर्मेंस अभी तक वही रही है।
सोलह मैच में पचपन रन बनाए लास्ट सीजन में और पच्चीस विकेट, सोलह मैच में पच्चीस विकेट लास्ट सीजन में। इस सीजन में अब तक दो मैच में चार विकेट ले चुका है, दो यहाँ दो यहाँ, इंपॉर्टेंट बनेगा एंड्रयू टाई वाइस कैप्टनसी के लिए भी। जेसन बेहरेनडॉर्फ को मैं हमेशा से पावर प्ले का बॉलर बोलता हूँ क्योंकि इसकी बॉलिंग पावर प्ले में स्विंग होती है। अगर पावर प्ले में अगर ये विकेट नहीं निकाल पाता है, स्टार्टिंग में तीन ओवर पावर प्ले में कर लेता है। अगर पावर प्ले में इसको विकेट नहीं मिलती फिर इसका दिन अच्छा नहीं होता, तो ये पावर प्ले का बॉलर बोलो। बट यहाँ पे इतना बढ़िया बॉलर है पावर प्ले का, आपको याद होगा जब एक बार ऑस्ट्रेलिया इंडिया आई थी तो इसने इंडिया के चार विकेट पावर प्ले में आउट कर दिए थे, टॉप प्लेयर वो भी। तो यहाँ पे बहुत अच्छा बॉलर है, पावर प्ले में अगर विकेट लेगा तो इंपॉर्टेंट, अदरवाइज फिर इसकी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं क्योंकि डेथ ओवर्स में बहुत कम बॉलिंग करता है। अभी एक दो मैच में तीन विकेट निकाल चुका है चार चार ओवर बॉलिंग करके। बाकी यहाँ पे है पीटर हैगलू के बारे में, हैटजेग्लू के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे लेग स्पिन बॉलर है, लास्ट सीजन अच्छा रहा था, पंद्रह मैच में पंद्रह विकेट। अब इसके चक्कर में इसको अभी रिसेंट अबू धाबी टी टेन में मौका भी मिला था, बट वहाँ भी इसकी अच्छी परफॉर्मेंस रही थी। बट जैसे ही ये पहला मैच आया उसमें थोड़ी पिटाई होगी, पहले ओवर में कोई विकेट नहीं मिला। हो सकता है टीम आज बाहर बिठा दे और यहाँ पे मैथ्यू कैली को वापस मौका दे जिसने पहले मैच में खेला था और छह मैचेस में लास्ट सीजन चौदह विकेट निकाले थे। तो बहुत ही बढ़िया यॉर्कर किंग कहते हैं यहाँ पे मैथ्यू कैली को। अगर ये खेलता है तो आपके लिए गेम चेंजर बनेगा और grand league में जरूर ट्राई करना क्योंकि इसके पास वो कैपेबिलिटी विकेट टेकिंग यहाँ पे मैथ्यू कैली के पास। पहले मैच में तेरह रन मारे, चार ओवर में एक विकेट लिया। बाकी डेथ ओवर्स पंद्रह से बीस ओवर के बीच में आपको डेफिनेटली यहाँ पे जाय रिचर्डसन और टाई बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बाकी कभी कभार एक आधा ओवर बेहरेनडॉर्फ भी कर सकता है, तो ये कुछ ऑप्शन बनते हैं। बाकी यहाँ पे बेंच में है कॉपर कॉनोली जो कि left hand batsman fast bowler है, हमीश मैकेंजी फास्ट बॉलर और यहाँ पे Cameron Bancroft right hand batsman. आठ मैच में एक सौ तिरसठ रन किया था लास्ट सीजन में। बाकी इंपॉर्टेंट बोलोगे तो यहाँ पे definitely Leith, Faf, English, Turner, then Hardy को ले सकते हो, बट वही है कि कि ओवर शायद एक आधा ही करे और बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है। बाकी एस्टन एगर बन सकता है, जाय रिचर्डसन, एंड्रू टाई और बेहरेनडॉर्फ इंपॉर्टेंट बन सकता है। बाकी स्टार्स की टीम के बारे में बात करें, मेलबर्न स्टार्स दो मैच खेली, एक मैच जीते हैं, एक मैच हारे। एक सौ बाईस में पहले मैच में आउट हो गए, दूसरे में एक सौ तिरासी मारे, सॉरी ऑल आउट नहीं, एक सौ आठ विकेट के नुकसान पे, दूसरे में एक सौ तिरासी मारे पांच विकेट के नुकसान पे। पॉसिबल playing 11 जॉ क्लार्क, जो कि मैं बोलूंगा कि लास्ट तीन चार महीने उठा के, चार चार पांच महीने उठा के देख लो, उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं था। सिर्फ एक मैच में देख सकते हो इसने क्या इनिंग खेली, एक सौ एक रन मारे लास्ट वाले मैच में। तो उम्मीद है कि यहाँ पे फॉर्म को कंटिन्यू करे। बाकी काफी लंबे टाइम, मतलब चार पांच महीने से देख रहा हूँ मैं यहाँ पे जाए क्लार्क अच्छी फॉर्म में नहीं था। The hundred वाला टूर्नामेंट उठा लो या अबू धाबी टी टेन उठा लो, बिल्कुल फ्लॉप रहा था। बट पहले मैच में ग्यारह मारे, दूसरे में सेंचुरी लगा दी, एक सौ एक विकेट कीपर है, कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट देगा। लास्ट सीजन तेरह मैच में चार सौ उन्नीस रन बनाए थे big bash में ही, बट उसके बाद थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म नजर आया था, बट अब फॉर्म में वापस आ गया तो टीम में ले सकते हो। बाकी टॉम रॉजर्स के बारे में बात की, राइट हैंड बैट्समैन एक मैच में बत्तीस मारे थे लास्ट सीजन में और यहाँ पे अभी तक दो मैच में चौंतीस रन कर चुका है, एक में बीस, एक में चौदह। ब्यू वेबस्टर के बारे में अगर बात किया तो ब्यू वेबस्टर को टीम में इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है क्योंकि अब यहाँ पे स्टोइनिस बॉलिंग कर नहीं रहा है।
और फॉर्म में भी नहीं है, दोनों में ज़ीरो ज़ीरो पे आउट हो गया स्टोइनिस। लास्ट सीजन भी आठ सौ एक सौ सत्तर मारे, आठ मैच इसमें बॉलिंग नहीं की थी, बट वेबस्टर ने चार ओवर कंप्लीट कर रहा है क्योंकि स्टोइनिस बॉलिंग नहीं कर रहा है और अभी तक पहले मैच में दो विकेट, दूसरे में कोई विकेट नहीं मिला। बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, टॉप ऑर्डर बैटिंग कर रहा है, तो एक अच्छा ऑप्शन है टीम में लेने का और वाइस कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हो यहाँ पे ब्यू वेबस्टर को। वैसे फास्ट बॉलर ध्यान रख के चलना ही है, कभी कभार पहले ऑफ स्पिन किया करता था, अब यहाँ पे आप फास्ट बॉलिंग कर रहा है, ध्यान रख के चलना इंपॉर्टेंट बन सकता है आपके लिए ब्यू वेबस्टर। बारह मैच में अट्ठानवे रन बनाए थे लास्ट सीजन, एक विकेट, बट इस सीजन इसकी थोड़ा रोल चेंज हुआ है, इसको टॉप ऑर्डर बैटिंग करने का मौका मिल रहा है, साथ ही साथ चार ओवर तक बॉलिंग कर रहा है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट भी बन जाएगा आपके लिए वाइस कैप्टनसी के लिए। हिल्टन कार्टराइट के बारे में अगर बात किया तो राइट हैंड बैट्समैन है, फास्ट बॉलर है, चौदह मैच में टीम के लिए तीन सौ साठ रन बनाए थे। लास्ट सीजन बहुत अच्छा रहा था, इस सीजन बारह और सत्तर रन की इनिंग खेली, इसको जो फिनिशर का रोल दिया हुआ है ये अच्छी हिटिंग करता है, लंबे लंबे छक्के लगाता है। निक लार्किन के बारे में अगर बात किया तो राइट हैंड बैट्समैन नौ मैच में अट्ठासी रन कर चुका है, पच्चीस और चार, ये थोड़ा भरोसेमंद बैट्समैन है टीम को मेरे ख्याल से अगर लार्किन को खिलाड़ी तो टॉप ऑर्डर में भेजे, क्योंकि लार्किन टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है और इसने लास्ट ईयर या उससे पहले जितने भी ईयर्स खेला हमेशा एक हर सीजन में एक या दो हाफ सेंचुरी जरूर लगाता है, तो मिनी grand league वगैरह में ट्राई कर सकते हो। कैलावे खेला लास्ट मैच में पर बैटिंग नहीं है, fast bowler left hand batsman. बाकी यहाँ पे ल्यूक वुड फास्ट बॉलर, दो मैच में तीन विकेट लिए, पहले मैच में विकेट नहीं मिला, दूसरे में तीन विकेट लिए, पावर प्ले में बहुत अच्छी स्विंग बॉलिंग करवाता है और डेथ ओवर से भी बॉलिंग कर लेता है, तो बोल्ट के साथ एक अच्छा ऑप्शन बनेगा वुड, जिसको बहुत कम लोग ले रहे हैं, अपने लिए grand league की अच्छे पिक बन सकता है मिनी grand league में। बाकी यहाँ पे है Nathan Coulter Nile fast bowler, पहले मैच में तीन विकेट, दूसरे में दो विकेट, तो अभी तक बहुत अच्छा टूर्नामेंट है, टोटल दो मैच में पांच विकेट निकाल चुका है, पंद्रह रन बैटिंग से करा है और ऑस्ट्रेलिया के लिए इंटरनेशनल टीम में खेल चुका है। आईपीएल में आपने खेलते हुए देखा होगा कई बार दिल्ली कैपिटल्स के लिए, मुंबई इंडियंस के लिए, तो काफ़ी एक्सपीरियंस यहाँ पे कल्टर नाइल के पास है। बाकी ट्रेंट बोल्ट की इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं, वर्ल्ड का टॉप बॉलर है, दो मैच में तीन विकेट ले चुका है, चार ओवर कंप्लीट करेगा, मेरे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। इवन वाइस कैप्टनसी की अच्छी पिक है। जैम्पा का सीजन भी अच्छा रहा अभी तक, दो मैच में पांच विकेट, उससे पहले भी इंग्लैंड की जो सीरीज हुई थी वनडे वाली, इसमें तीन मैच में ग्यारह विकेट निकालते हैं एडम जैम्पा ने, तो continuously back to back wicket her match में निकाल के दे रहा है जैम्पा। दस मैचेस में लास्ट सीजन दस विकेट निकाले थे, तो जैम्पा को भी आप वाइस कैप्टनसी का एक अच्छा ऑप्शन पिक कर सकते हो। लेग स्पिन बॉलर है, लिख लो यहाँ पे leg spin bowler, leg spin. बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे डेथ ओवर्स पंद्रह से बीस ओवर के बीच में बोल्ट, कल्टर नाइल और वुड बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बेंच में यहाँ पे है जे सिमे और लेफ्ट हैंड बैट्समैन, नौ मैच में एक सौ बारह रन, कोई विकेट नहीं, पांच मैच खेला। ये लास्ट ईयर मेलबर्न रेनेगेड्स के लिए खेला था। Brodie Couch last season Stars के लिए लीडिंग विकेट टेकर था, चौदह मैच में सोलह विकेट किया, बट अभी तक इस टूर्नामेंट बाहर बैठा हुआ है। क्लिंट हिनक्लिफ के बारे में अगर बात किया तो left arm chinaman bowler plus batting कर लेता है, पंद्रह पांच मैच उन्नीस रन चार विकेट। हैचर फास्ट बॉलर है और कॉर्नर का लेग स्पिन बॉलर स्क्वाड में ऐड किया गया, बंस इंजर्ड हो गया इसलिए नहीं खेलेगा। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो डेफिनेटली यहाँ पे क्लार्क, वेबस्टर, यहाँ पे मार्कस स्टोइनिस की इंपॉर्टेंस कम हो जाती है क्योंकि अब बॉलिंग तो करनी और बैटिंग से भी आउट ऑफ फॉर्म है, बट grand league में जरूर ट्राई करते हो क्योंकि बड़ा प्लेयर है।
कार्टराइट अगर निक लार्किन टॉप ऑर्डर में खेलेगा तो ही इंपॉर्टेंट बनेगा। बाकी यहाँ पे क्योंकि थोड़ा स्लो खेलता है, बाकी है Luke Wood, Nathan Coulter Boult और जैम्पा, इनकी बॉलिंग बहुत अच्छी है। तो मैं कोई फिलहाल एक स्मॉल की टीम प्लस आपको पांच grand league की टीम दे रहा हूँ, आप सेम टीम किसी भी ऐप में जा सकते हो, आपको कोई क्रेडिट का इशू नहीं आने वाला, आप सेम टीम को किसी भी ऐप में पिक कर सकते हो। बाकी मैंने जो सेम टीम, मेरी जो इन्वेस्टमेंट रहेगी वो सेम vision11 ऐप पे रहेगी। ढाई साल से खेल रहे हैं, काफ़ी अच्छी अर्निंग्स और विनिंग्स कर चुके हैं। आप भी इस ऐप में खेल के अच्छी खासी अर्निंग और विनिंग कर सकते हो। इस ऐप का लिंक है, जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए रहेगा same as always doctor D O C T O R, D O C T O R. Refer का डॉक्टर डालोगे तो फ्री का बोनस मिल जाएगा। दूसरा Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो रेफर कोड का जरूर यूज़ कर लें, साइन अप करते हो जैसे बताया। स्मॉल की टीम मैंने जो क्रिएट करी वो ये है, दोनों ही विकेट कीपर के साथ गया। आप यहाँ पे इंग्लिश को चाहो तो ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा बॉलर ऑलराउंडर जैसे कि एगर को ले सकते हो। बाकी दोनों ही अच्छे फॉर्म में नजर आए। लास्ट एक ने सेंचुरी लगाई, एक ने हाफ सेंचुरी लगाई लास्ट मैच में। प्लस विकेट कीपर तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट देंगे, टॉप ऑर्डर बैटिंग कर रहे हैं। प्लेसी टर्नर और यहाँ पे मैं गया हूँ लिथ के साथ। आप यहाँ पे यहाँ पे जा सकते हो एडम लाइट की जगह, यहाँ पे मैं टर्नर के साथ, टर्नर की जगह आप जा सकते हो। यहाँ पे लार्किन अगर टॉप ऑर्डर बैटिंग करे, कार्टराइट फिनिशर, या फिर आप जा सकते हो रॉजर के साथ जो कि ओपनिंग करा, बट फिनिशर मतलब जरूरत पड़ने पे टर्नर ऑफ स्पिन बॉलिंग भी कर लेता है और अच्छा सीजन रहा था लास्ट सीजन। बाकी यहाँ पे है वेबस्टर, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करा, पूरे चार ओवर कंप्लीट। हार्डी को मैं इसलिए नहीं ले रहा क्योंकि कंफर्म नहीं है कि बॉलिंग करेगा नहीं करेगा। अगर पांचों बॉलर ने अच्छी बॉलिंग करी फिर उस चक्कर में फिर बॉलिंग नहीं मिलेगी और बैटिंग ऑर्डर में नीचे दोनों मैच अभी तक भले ही अच्छे गया और स्टोइनिस को ले सकते हो, बट बॉलिंग नहीं कर रहा, इसलिए इंपॉर्टेंस का प्लस आउट ऑफ फॉर्म है, दोनों में जीरो जीरो पे आउट हो गया। एगर को पिक कर सकते हो आप। यहाँ पे अगर आप चाहो तो इंग्लिश या फिर क्लार्क को ड्रॉप करके आप एगर के साथ जा सकते हो, एक डिफरेंट पिक बनेगा। बाकी रिचर्डसन, बोल्ट, टाइट, कल्टर नाइल और जैम्पा के साथ गया हूँ। बाकी आपके पास जो और ऑप्शन है उसमें बेरेंडॉफ है, ल्यूक वुड है, कैली अगर खेलेगा तो grand league में जरूर ट्राई करना, वन ऑफ my favourite बोलूँगा, यॉर्कर किंग बोलते हैं इसको इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया में। कैप्टन मेरा जाई रिचर्डसन, वाइस कैप्टनसी में बहुत सारे ऑप्शन है, वोल्ट है, टाई है, वेबस्टर है, प्लेसिस है, क्लार्क है, जैम्पा है, तो बहुत सारे वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन आपके पास है, आप किसी के साथ भी जा सकते हो। भाई grand league की टीम के बारे में अगर बात करें तो grand league की टीम वन क्या रहेगी मेरे अकॉर्डिंग, ये मेरी grand league की टीम वन रहेगी आपके लिए, ये gl की टीम टू रहेगी, ये टीम थ्री रहेगी, टीम फोर रहेगी, टीम फाइव रहेगी। बाकी स्मॉल grand league की final team after toss Telegram पे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लो। ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जैसे बताया तो मिलते हैं फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय।